आज की इस वीडियो में हम लोग Pacific Ocean के अंतर्गत आने वाला जो भी इंपॉर्टेंट आइलैंड्स है उसको एक टेस्ट के माध्यम से कवर करेंगे। इससे पिछले कुछ वीडियोज़ में आपको इन सारे आइलैंड से परिचित करवाया जा चुका है। आज आपका एक टेस्ट है और टेस्ट के माध्यम से हम लोग इसको रिवीजन करेंगे कि इसमें कौन सा महत्वपूर्ण आइलैंड है। तो देखिए, यहाँ पर आपको सबसे पहले <clears throat> यहाँ पर एक साथ आपको चार आइलैंड यहाँ पर दिख रहा है, ये चार आइलैंड। तो चार आइलैंड जो है इसका क्या नाम है, फिर से आप इसको नोटिस कीजिए। यहाँ पर जो आपको एक साथ चार आइलैंड दिख रहा है, एक दो तीन चार, इस चार आइलैंड का क्या नाम है, इसको मैं सर्कल कर दे रहा हूँ। इस चारों का क्या नाम है, ऑप्शन आपको दिया जा रहा है। फर्स्ट ऑप्शन पहला आपको हो गया फ्रेंच पॉलिनेशिया, दूसरा ऑप्शन आपके लिए हो गया पिटकैर्न आइलैंड, थर्ड ऑप्शन आपको दिया गया समोआ और फोर्थ ऑप्शन दिया गया तुवालू। अब आपको बताना है कि इन चारों में से ये वाला कौन सा है। पहला था फ्रेंच पॉलिनेशिया, दूसरा है पिटकैर्न आइलैंड, तीसरा है समोआ और चौथा था तुवालू। तो इसका सही जवाब होगा पिटकैर्न आइलैंड। ये चारों जो है ये पिटकैर्न आइलैंड है, ठीक है। ये पिटकैर्न आइलैंड हो गया आपको। तो जो पिटकैर्न आइलैंड है ये यूनाइटेड किंगडम का पार्ट है और इसका जो, इसकी जो कैपिटल है, इसकी जो राजधानी है वो यहाँ पर है एडम्स टाउन। ये जो आइलैंड है ये एडम्स टाउन है जो कि इस पिटकैर्न आइलैंड का पार्ट है। उसके बाद आपको कुछ आइलैंड का ग्रुप यहाँ पर दिख रहा है। ये ये जितना भी आप देख रहे हैं ये सब एक ही ग्रुप का पार्ट है। आपको बताना है कि ये सारा जो ग्रुप है आइलैंड्स का, इसको हम लोग क्या बोलेंगे। आपके लिए फर्स्ट ऑप्शन है फ्रेंच पॉलिनेशिया, सेकेंड ऑप्शन है Samoa, third option Cook Island और fourth option Tuvalu. First option French Polynesia, second option समाओ समोआ और second option Cook Island, third option और फोर्थ ऑप्शन तुवालू। तो इसका सही जवाब क्या होना चाहिए? इसका सही जवाब होगा फ्रेंच पॉलिनेशिया। अब फिर से इसको नोटिस कीजिए, हम लोग अभी क्या देख चुके हैं, हम लोग अभी देख चुके हैं ये कि ये जो आइलैंड का ग्रुप है ये था पिटकैर्न आइलैंड। अब यहाँ जो आपको एक ग्रुप दिखा आइलैंड्स का, ये आइलैंड्स का ग्रुप है फ्रेंच पॉलिनेशिया। तो पिटकैर्न आइलैंड यूनाइटेड किंगडम का पार्ट था, ये यूके का के एडमिनिस्ट्रेशन में आता है और ये जो फ्रेंच पॉलिनेशिया ये फ्रांस के एडमिनिस्ट्रेशन में आता है। अब आपको यहाँ पर एक कुछ आइलैंड्स का ग्रुप दिख रहा है छोटा छोटा, जिसमें दो बड़ा आइलैंड दिख रहा होगा और कुछ बहुत ही छोटा छोटा आइलैंड है। अब इस आइलैंड का आपको नाम बताना है। ये तीसरे नंबर का, ये फर्स्ट है, ये सेकंड है और ये थर्ड है। तो इस आइलैंड का क्या नाम है, आपको ऑप्शन अगर मैं दूं तो फर्स्ट ऑप्शन आपको दिया New Ireland, second option Cook Island और third option New Caledonia island. ये था न्यू आइलैंड, कुक आइलैंड और न्यू कैलेडोनिया आइलैंड। अब फिर से इसको नोटिस कीजिए कि ये वाला जो आइलैंड है ये कौन सा है। तो अगर आपका जवाब कुक आइलैंड है तो आप बिल्कुल सही हैं, ये कुक आइलैंड है। यहाँ पर कुक आइलैंड आपको दिख रहा होगा, कुक आइलैंड्स जो कि न्यूजीलैंड का पार्ट है और अवारुआ जो है इसका कैपिटल है अवारुआ। तो इस तरह से हम लोग क्या देखें, अगर हम लोगों को नोटिस करना हो तो हम लोग सबसे पहले यहाँ एक देखें कुछ आइलैंड्स का ग्रुप, फिर दूसरा आइलैंड्स का ग्रुप यहाँ देखें और तीसरा आइलैंड्स का ग्रुप यहाँ देखें। तो ये जो था ये था पिटकैर्न आइलैंड, ये जो है ये है फ्रेंच पॉलिनेशिया और ये आप देखें कुक आइलैंड जो कि इस न्यूजीलैंड का पार्ट है। यहाँ एक आइलैंड और आपको दिख रहा है, ये है New Ireland, New N E U New. तो न्यू आइलैंड जो है ये भी न्यूजीलैंड का ही पार्ट है। तो आप देखिए N I U E New, New Ireland भी जो है ये न्यूजीलैंड का ही पार्ट है और अलोफी इसका जो है कैपिटल है। तो हम लोग अब नोटिस करने के लिए चार चीज़ों को नोटिस हम लोगों को करना होगा अभी तक का जो हिस्सा है। सबसे पहले आपको ये इसको नोटिस करना है, फिर इसको नोटिस करना है, उसके बाद ये नोटिस हो गया और एक आइलैंड यहाँ हो गया। एक दो तीन चार, जो ये है ये पिटकैर्न आइलैंड है, दूसरा फ्रेंच पॉलिनेशिया, तीसरा कुक आइलैंड, चौथा न्यू आइलैंड। ठीक है, अब फिर से आपको मैं नोटिस करवा रहा हूँ। यहाँ जो आप देखिए चार, ये पिटकैर्न आइलैंड, ये सारा जो आप देखें ये सारा है फ्रेंच पॉलिनेशिया, यहाँ जो आप देखें ये कुक आइलैंड और यहाँ जो एक आइलैंड है ये है न्यू आइलैंड। अब आपको पूछा जा रहा है ये जो आइलैंड आपको दिख रहा है यहाँ पर, ये कौन सा आइलैंड है? फिर से नोटिस कीजिए, ये जो आइलैंड है इसका क्या नाम है? आपको अगर मैं ऑप्शन दूं, पहला option Wallis and Futuna, Wallis and Futuna, और दूसरा ऑप्शन अगर मैं दूं समोआ, और तीसरा ऑप्शन दूं आपको टोंगा। पहला है वॉलिस एंड फ्यूटुना, दूसरा है समोआ और तीसरा है टोंगा। तो अगर आपका जवाब वॉलिस एंड फ्यूटुना है तो आप गलत हैं, अगर आपका जवाब टोंगा है तो भी आप गलत हैं। तो किसको नोटिस करना था?
इसको नोटिस करना था। तो अब देखिए इसका क्या जवाब है, समोआ, बिल्कुल। तो ये जो है समोआ आइलैंड है। अब समोआ आइलैंड आपको अब किन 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 चीज़ों को नोटिस करना है। यहाँ पर जो आइलैंड देखे ये पिटकैर्न आइलैंड, यहाँ जो पूरा देखे ये था फ्रेंच पॉलिनेशिया। फिर यहाँ जो दो आप देखे ये दो है कुक आइलैंड, यहाँ एक सिंगल देखे ये है न्यू आइलैंड, और यहाँ जो अब आप देखे आइलैंड ये है समोआ आइलैंड। अब एक दो तीन चार पाँच, पाँच हिस्से को हम लोग यहाँ पर कवर किए। इसको मैं हटा रहा हूँ। अब आ, उसके जस्ट नीचे ये जो आपको दिख रहा है ये सब है टोंगा। ये ये इतना जो आइलैंड आपको दिखा समोआ के जस्ट नीचे ये टोंगा है। तो आपको ये अगर पूछा जाए तो ये समोआ, और समोआ के नीचे एक दो तीन चार पाँच छः, यहाँ पर छः आपको दिख रहा है। तो ऊपर वाला केवल है समोआ और नीचे वाला सारा जो है ये है टोंगा। तो इसको ध्यान में रखिए, ऊपर समोआ और ये समोआ और नीचे टोंगा। तो इस तरह से ये हो गया। तो टोंगा की जो राजधानी है वो नुकु अलोफा है, टोंगा की राजधानी कैपिटल नुकु अलोफा। तो चलिए हम लोग इसको नोटिस किए। अब ये पूरा का पूरा जो यहाँ आपको कुछ आइलैंड दिखा, ये तीनों ये इस न्यूजीलैंड का पार्ट है डायरेक्ट। चलिए <clears throat> अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो ठीक है, ये जो आपको दिख रहा है यहाँ पर ये फिजी है। अब चूँकि काफ़ी ज़्यादा ये उलझ गया है तो इसको मैं थोड़ा सा सुलझा दे रहा हूँ पहले। तो यहाँ पर ये जो आपको दिखा ये फिजी है, फिजी की जो राजधानी है ये सुवा है, सुबो सुवा। और ये नोटिस आपको करना है कि न्यूजीलैंड का जो ये वाला पार्ट है इसके ठीक ऊपर में है, न्यूजीलैंड के ठीक ऊपर में। और ये जो कारपेंटिया की खाड़ी है इसके ठीक सामने। तो कारपेंटिया की खाड़ी जो ऑस्ट्रेलिया का पार्ट है उसके सामने और न्यूजीलैंड के ऊपर यहाँ पर आपको फिजी देश मिलेगा। तो फिजी की राजधानी सुवा, इसको बस ध्यान में रखना है। चलिए तो अब हम लोग कई सारी चीज़ों को नोटिस किए। सबसे पहले हम लोग पिटकैर्न आइलैंड को नोटिस किए, यहाँ पर है पिटकैर्न आइलैंड। उसके बाद फ्रेंच पॉलिनेशिया, तो ये फ्रेंच पॉलिनेशिया। उसके बाद हम लोग कुक आइलैंड को नोटिस किए, ये है कुक आइलैंड। उसके बाद हम लोग न्यू आइलैंड को नोटिस किए, तो ये न्यू आइलैंड यहाँ हो गया। फिर हम लोग समोआ को नोटिस किए, तो ये ऊपर में समोआ, और समोआ के नीचे हम लोग ये सारा आइलैंड यहाँ जो है ये सारा नोटिस किए जो कि टोंगा था। और टोंगा के बाद हम लोग यहाँ पर नोटिस किए ये सारा, तो ये सारा हम लोगों को मिला फिजी। अब यहाँ तक तो कवर हो गया। एक दो तीन चार पाँच छः सात, हम लोग सात चीज़ों को नोटिस कर लिए। अब ऊपर इस फिजी के ठीक ऊपर में यहाँ पर एक आपको दिखेगा वॉलिस एंड फ्यूटना। तो ये तो था फिजी, यहाँ फिजी है, जस्ट इसके ऊपर में वॉलिस एंड फ्यूटना, इसको नोटिस करना है। तो फिजी और वॉलिस एंड फ्यूटना, और उसके बाद यहाँ पर आपको दिखा तुवालू। तो ये हो गया फिजी, ये हो गया वॉलिस एंड फ्यूटना और ये हो गया फिजी। तो इसको हम लोग क्या देखेंगे, एक पहला फिजी, दूसरा वॉलिस एंड फ्यूटना और तीसरा तुवालू। पहले नंबर का था फिजी, दूसरे नंबर का वॉलिस एंड फ्यूटना और तीसरा तुवालू। तो इतना हम लोग यहाँ पर नोटिस किए। अब फिर से एक बार देखिए, ये सारा क्या था, पिटकैर्न आइलैंड। ये सारा क्या था, फ्रेंच पॉलिनेशिया। यहाँ पर क्या था, कुक आइलैंड। ये था, ये था न्यू आइलैंड। फिर यहाँ था समोआ, और उसके बाद आ, समोआ के ठीक नीचे ये जो पूरा का पूरा हिस्सा था ये था टोंगा। और टोंगा के बाद हम लोग नोटिस किए तीन चीज़ों को, जिसमें नीचे यहाँ था आपको फिजी, जस्ट इसके ऊपर में वॉलिस एंड फ्यूटना यहाँ पर, और इसके बगल में यहाँ पर तुवालू। तो Fiji, Wallis and Futuna, Tuvalu. अब हम लोगों को नोटिस करना है ये, ये जो है ये है किरीबाती। लेकिन किरीबाती का आप विस्तार कहाँ से कहाँ देख सकते हैं, यहाँ पर देखिए, ये पूरा है किरीबाती। तो फिजी, वॉलिस एंड फ्यूटना और तुवालू, इसके जस्ट ऊपर में आपको किरीबाती दिखेगा। और किरीबाती के बाद ये पूरा, ये पूरा जो है ये मार्शल आइलैंड है। तो आपको अगर पूछा जाएगा कि मार्शल आइलैंड क्या ऑस्ट्रेलिया के नॉर्थ में है, तो बिल्कुल नॉर्थ में है। क्या पापुआ न्यू गिनी के नॉर्थ में है, तो उसके भी नॉर्थ में है। आप अब इसको फिर से नोटिस कीजिए, ये था मार्शल आइलैंड। अब मार्शल आइलैंड का पोजीशन कहाँ पर आपको दिख रहा है, ये है फिलीपींस, तो और यहाँ पर है मार्शल आइलैंड। तो अगर मैं आपको नोटिस करवाऊँ तो ये आपको है मार्शल आइलैंड और ये है फिलीपींस। फिलीपींस के ठीक पैरेलल आपको मार्शल आइलैंड है। कहाँ? इस न्यूजीलैंड के बिल्कुल ऊपर, न्यूजीलैंड के बिल्कुल ऊपर और फिलीपींस के सामने ये है मार्शल आइलैंड, ये पूरा का पूरा मार्शल आइलैंड। और इसी न्यूजीलैंड के ठीक ऊपर में, लेकिन इस कारपेंट्रिया की खाड़ी के बगल में यहाँ पर आपको क्या दिखा था? फिजी। आपको नोटिस करना है, ये था फिजी और ये है मार्शल आइलैंड जो न्यूजीलैंड के ठीक ऊपर में है, लेकिन कारपेंट्रिया की खाड़ी के जस्ट बगल में पैरेलल ये है फिजी और फिलीपींस के जस्ट पैरेलल ये था आ, मार्शल आइलैंड। तो मेरे समझ से यहाँ हम लोग देखें, उसके बाद इसको आप नोटिस कीजिए, ये है सोलोमन आइलैंड। और सोलोमन आइलैंड कहाँ पर है? जो पापुआ न्यू गिनी है इसके ठीक ये पापुआ न्यू गिनी है, इसके ठीक ऊपर में यहाँ पर, यहाँ इसके पैरेलल ये है आपको आ, सोलोमन आइलैंड। तो आपको नोटिस क्या करना था, ये इस न्यूजीलैंड के ऊपर जो न्यूजीलैंड है इसके ऊपर और ये फिलीपींस के बगल में यहाँ पर था कौन सा, Solomon island, sorry Marshall island. ये ये मार्शल आइलैंड हो गया। और यहाँ जो ये आपको दिखा ये सोलोमन आइलैंड हो गया। और कारपेंट्रिया की खाड़ी के बगल में यहाँ पर जो दिखा ये फिजी है। तो इस तरह से ये फिजी और ये मार्शल आइलैंड और ये सोलोमन आइलैंड। तो इस तरह से कुछ ये सब हिस्सा है जिसको हम लोगों को ध्यान में रखना होगा। और ये है न्यू कैलेडोनिया जिसको आपको ध्यान में रखना है। यहाँ पर ये जो तीन चार आइलैंड यहाँ पर दिख रहा है ये है न्यू कैलेडोनिया, जो कि कारपेंट्रिया की खाड़ी के बिल्कुल साउथ में और उसके पैरेलल है। तो न्यू कैलेडोनिया भी हम लोग यहाँ पर नोटिस किए। तो इस तरह से जो भी अभी का जो कोटा है, अब दिमाग से ऊपर से ना जाने लगे इसलिए मैं फ़िलहाल इसको छोड़ रहा हूँ। लेकिन आपको क्या ध्यान में रखना है, हम लोग अभी क्या सब देखें, Pitcairn Island, French Polynesia, Cook Island, New Island, Samoa, Tonga, Fiji, Wallis and Futuna, Tuvalu, और उसके बाद हम लोग किरीबाती देखे, मार्शल आइलैंड देखे, और उसके बाद वनुआतु देखे, सोलोमन आइलैंड, न्यू कैलेडोनिया, और ये तो पापुआ न्यू गिनी है ही है, ये सारा पापुआ न्यू गिनी है। तो आने वाले टाइम में हम लोग इसको और भी अच्छे से कवर करते जाएंगे। और छोटा-छोटा जो आइलैंड है ये नियमित रूप से प्रैक्टिस से ही संभव है और नियमित रूप से टेस्ट से ही ये संभव है। तो उम्मीद करता हूँ इन सब चीज़ों पर आप समय के साथ प्रैक्टिस करते रहेंगे, जो कि चर्चा में बना रहता है। ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। धन्यवाद।